हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची moong dal pakode without fry. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
मूंग की दाल के पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पर हमने ले ली है आधा कप मूंग की दाल। सबसे पहले मैंने दाल को अच्छी तरीके से वॉश करा है। वॉश करने के बाद तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए मैंने दाल को सोक करके रखा था। सोक करने की वजह से आप देख ही सकते हैं कि हमारी दाल कितनी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो दाल में जितना भी एक्स्ट्रा पानी बचा था वो सारा का सारा मैंने निकाल दिया है। तो चलिए फटाफट से दाल को ग्राइंड कर लेते हैं। दाल को हमने ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लिया। तो अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़े से रफली कटे हुए अदरक के टुकड़े। अगर आपको ज़्यादा तीखे पकौड़े खाना पसंद है तो यहाँ पर आप अदरक के साथ साथ ग्रीन चिलीज भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हमें सारी चीज़ों को करना है ग्राइंड। दाल का हमें फाइन पेस्ट बना के तैयार करना है। अगर दाल को ग्राइंड करने में आपको प्रॉब्लम आती है तो आप एक से दो बड़े चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा पानी आप ऐड ना करें। तो यहाँ पर मैंने दाल का फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लिया और साथ ही साथ मैंने उसको इस बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लिया। तो चलिए अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं कुछ स्पाइसेस। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो पिंच हल्दी पाउडर अच्छे कलर के लिए, दो पिंच Hing, वन फोर्थ टी स्पून जीरा पाउडर, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक, नमक भी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून अमचूर पाउडर और यहाँ पर मैंने ले ली है थोड़ी सी कसूरी मेथी। तो इसको हम हथेलियों में इस तरीके से क्रश करके ऐड करेंगे ताकि हमारे पकौड़ों में बहुत ही अच्छा फ्लेवर साथ ही साथ बहुत ही अच्छी खुशबू आए। तो चलिए फटाफट से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर मिक्स कर लिया। तो अपने पकौड़ों को फ्लफ़ी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच इनो। क्योंकि ये होममेड इनो है इसलिए ये आपको वाइट कलर में दिखाई दे रहा होगा। साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है तो मैंने इसकी क्वांटिटी कम ऐड करी है। आप यहाँ पर इनो का या तो लेमन वाला या रेगुलर वाला ही फ्लेवर यूज़ करें और कोई फ्लेवर ऐड ना करें, नहीं तो पकौड़ों का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पर आपको इनो का सिर्फ आधा ही पैकेट ऐड करना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी ऐड ना करें। तो एक बार इनो ऐड करने के बाद बैटर को हम बहुत ही हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। अगर आप भी घर पे इनो बनाने का तरीका जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हमारा बैटर बनके बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अपने मूंग दाल के without fry pakode बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है, गैस पे रख लिए अपम पैन। जी हाँ, आज हम ये पकौड़े अपम पैन में बनाने वाले हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल के हम अपम पैन की सारी कैविटीज़ को ग्रीस कर लेते हैं। गैस का फ्लेम अभी हम बिल्कुल लो रखेंगे। अपम पैन हमारा हीट हो चुका है, तो ये जो बैटर हमने रेडी करके रखा था इसको हम पैन में सेट कर देते हैं।
तो ये लीजिए, अब हम पैन की सारी कैविटीज़ में हमने बैटर को फिल कर दिया। तो अब थोड़ा थोड़ा सा कुकिंग ऑयल हम सारी कैविटीज़ में ऐड कर देंगे ताकि हमारे पकौड़े बहुत ही अच्छी तरीके से सिक जाएं। अब हम इनको कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए एक साइड से कुक कर लेते हैं। इन्हें एक साइड से कुक होते हुए तकरीबन चार मिनट हो चुके हैं, तो एक बार खोल के चेक कर लेते हैं और देखने से ही इनका टेक्सचर ही बता रहा है कि ये कितने परफेक्टली कुक हो चुके हैं। तो एक बार पलट के चेक कर लेते हैं और ये देखिए इस साइड से कितना अच्छा कलर आया है इनका। तो इसी तरीके से हम अपने बाकी के पकौड़ों को भी फ्लिप कर देते हैं। सारे पकौड़ों को हमने यहाँ पर फ्लिप कर लिया है। तो थोड़ा थोड़ा सा कुकिंग ऑयल हम सारी कैविटीज़ में दोबारा से डाल देंगे ताकि ये नीचे से भी बहुत ही अच्छी तरीके से सिक जाएं। और वापस से अब हम पैन को करेंगे कवर, गैस का फ्लेम रखेंगे लो टू मीडियम और इन्हें हम कुक होने देंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। पकौड़ों को कुक होते हुए लगभग तीन मिनट हो चुके हैं, तो एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारे पकौड़े नीचे से भी कितनी अच्छी तरीके से सिक चुके हैं, कितना प्यारा कलर आया है। तो इस स्टेज पे गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ और अपने पकौड़ों को हम कर लेते हैं सर्व। तो ये लीजिए हमारे super crispy super fluffy moong dal pakode बनके बिल्कुल तैयार हैं, वो भी विदाउट फ्राई। यहाँ पर हमने आधा कप मूंग दाल में मीडियम साइज के बारह पकौड़े बना के तैयार करे हैं। मूंग दाल पकौड़े टमाटो केचप के साथ, धनिया पुदीने की चटनी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैंने यहाँ पर इनको इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व करा है। इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो आप भी ये सुपर क्रिस्पी और क्रंची मूंग दाल पकौड़े की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।